नमस्ते दोस्तों मैं हूँ देविदास और मेरे चैनल का नाम है देविदास ठवरे स्टूडियो दोस्तो हो इस वीडियो का विशे है रेल करमचारी पिटियो पर आनलाइन रेल तिकट लेने के बाद कैंसिल कर दूसरा तिकेट रिजर्वेशन काउंटर से ले सकते है या नहीं इस वीडियो में देखने वाले हैं तो दोस्तो मेरा वीडियो पसंत आया तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना वुले साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन पहुचे सबसे पहले आप तक वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो मैं सबसे पहले आयार सिटी स कि एप पर गया वहाँ पर लागिन हुआ लागिन होने के बाद में यहां पर मैंने तिकेट बुक करी तो दोस्तों मैं बता देता हूं तिकेट बुक कहां पर की यहां पर दोस्तों हो मैंने दो तिकेट बुक करी थी इन दोर से रतलाम के बीच में आप देख सकते हो ठीक है औ फिर बाद में एक शाटल पर तिकेट लिया था ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर भी मैंने कैंसल कर दिया उसको पहले दोस्तों एक बार पीटियो पर तिकेट बनने के बाद में दुसरा तिकेट नहीं हो सकता था याने वो पीटियो इन्वैलिट होता था खतम हो जाता था लेक इसको कैंसल करने के बाद उसको आप लाइन याने काउंटर से रिजर्वेशन काउंटर से ले सकते है या नहीं ले सकते तो दोस्तों मैंने इसको कैंसल कर दिया दूसरी बार इसको कैंसल कर दिया और उसके बाद में दोस्तों मैंने इसी पिटियों के उपर रिजर्वेशन का लिए यहाँ पर लिखावा है और यहाँ पर मेरा UPN नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा आप लाइन तिकेट बना लो एक बार तिकेट बनने के बाद में दुसरी बार तिकेट नहीं होता था लेकिन अभी रेलवे ने ये रूल बदल दिया है अभी आप आनलाइन तिकेट लेने के बाद उसको कैंसल करके आप लाइन तिकेट यानि रिजर्वेशन काउंटर से तिकेट ले सकते हो ये दोस्तो हमारे लिए बहुत बड़ी खुश कबरी है मतलब आपका PTO वेश्ट नहीं जाएगा इस वीडियो के मदम से मुझे यही बताना था कि आपका तिकेट जो है PTO से बनने के बाद में उसको कैंसल करने के बाद में आप रिजर्वेशन काउंटर से तिकेट ले सकते हो या नहीं ले सकते हो तो दोस्तो इस बारे में अगर आपके मन में कोई कुशन हो तो मुझे जरूर पूछ सकते हो तो दोस्तों मैं हूँ देविदास मेरे चानल का नाम है देविदास ठवरे स्टूडियो वीडियो पसंद आया तो लैक सब्सक्राइब एंड सेर करना ना भूले थेंक यो वेरी मच